इस चुनाब प्रचार में आपने रंगों का ऐसा फ्यूजन कहीं नहीं देखा होगा। वैसे तो चुनाब में कपड़ों, जंडों, टोपियों और गले में पड़े दुपट्टों से पहचानना बहुत आसान है कि कौन कैंडिडेट है और किस पार्टी के नाम पर वोट मांग रहा है। क्या उसका एजंडा है? लेकिन बिहार के सिवान में पूर बाहुबली सांसर शाबुद्दीन की पतनी हिना शहाब इस ट्रेंड को तोड़ती दिख रही हैं कि किसी एक रंग पर किसी एक पार्टी का विशेश अधिकार हिना शहाब बुरके में वोट के लिए घूम रही है लेकिन उनका प्रचार पूरा भगवाधारी है। लेकिन इस तस्वीर से पहले आपको बिहार के दर्बंगा का हंगामा दिखाते हैं क्योंकि इस हंगामे की जड़ में काला बुरका ही है। पांचवे दौर के चुनाब में मदुबनी सीट पर गर्बंगा के हकानिया मदरसा पोलिंग बूद पर तीन बुरके वाली महिलाओं को फर्जी वोटिंग करते हुए पकड़ा गया था। एक लड़के को भी थाने से चुड़ा कर ले गई। अब पुलिस ने 130 लोगों पर F.I.R. दर्ज कर ली है। S.I.T. भी बना दी है। चुनाब में पिछले दिनों एक बुरका फोर्स बनी थी जिस पर सवाल उठे थे। हैदराबाद में बीजेपी उमिदवार ने बुरके वाली महिलाओं से उनकी आईडी मांग ली थी। उस बात का भी पतंगड बना था। ऐसे विवादों के बीच बिहार के सिवान की ये तस्वीरे आपको थोड़ा रूहानी सुकून दे सकती है। सिवान की सड़कों पर पैदल मार्श करते हुए एक बुरका धारी महिला और उसके साथ कुछ भगवा तो कुछ फीले दुपटों, गमचों, तोपियों और साफों में चलते लोग। थोड़ी देर को लगेगा कि ये दिएच पी या बजरंग दलवाले, कोई प्रभात फेरी निकाल रहे हैं। दरसर हिना शाहाब ने अपने प्रचार में सारा भगवा रंग जमा कर लिया है। मरूम सांसर शाबुदीन की पतनी हिना शाहाब सिवान से निर्दलिये चुनाब लड़ रही है। बुर्के में हिना शाहाब मंदिरों से लेकर गुरुद्वारों तक हिंदू मुसलिम हर महले में दस्तक दे रही है। उनके भगवा फील्ड से कोई घबराहट भी नहीं है क्योंकि बीजेपी यहाँ वैसे ही मैदान में नहीं है। बटवारे के तहट ये सीट जेडियू को गई है और दूसरी पार्टी आरजेडी है। शाबुदीन सिवान सीट से चार बार सांसत रहे थे। हिना खुद भी आरजेडी की टिकेट पर तीन बार लोगसबा चुनाव लड़ चुकी हैं। लेकिन तीनों ही बार हारी है। शाबुदीन को भुला देने की वज़़ा से भी उनका मन आरजेडी से खटा है। हालाकि अटकले ये भी है कि चुनाव जीतने पर कहीं सच में भगवा क्याम की ना हो जाएं। दिल्चस्प ये है कि वो इससे इंकार भी नहीं कर रही है। मैडम भी कहती हैं सारे रंग है और सारे जात, सारे धर्म के लोग मैडम के साथ दिल से लगे हुए हैं। ये नया नहीं है, साहवदीन साहब थे, उस समय भी किसी पुया पार्ट में जाते थे, तो लोग उनको तिलक लगाते थे। मैंने कहा था, ये सारे रंग हमारे हैं। लोग टुकडों में बटे थे, मैंने सबकों एक करने की ठानी है, इसलिए सिवान जिला हमारा है। जनता हमारा मालिक है, सिवान जिलाजी सोर जाएगा, आपकी हिना उसोर जाएगा। महिलाओं के खाता में एक लाक रुपया, खटा-खट, खटा-खट, खटा-खट। अब इजेपी का हो रही है, सफाचत, सफाचत, सफाचत। पांचरण का परिणाम जानना है क्या? तो पांचरण का परिणाम जान लो, मोदी जी 310 सिट पार कर गए है। और ये मम्ता दिदी का इंडी एलायंस, उनका सुपड़ा साफ हो गया है, साफ हो गया। और बंगाल वलो, मेरी बात याद रखना, इस बार बंगाल में भी 3 सिटे नरेंद्र मोदी की जोली में जाने वाजी है। मुझे लगता है, ये एलेक्शन में लोग जो है, बहुत ज़्यादा फिकर मन है कि कहीं हमारा समयदान खत्म ना किया जाए। प्रिजो चार्सो पार, चार्सो पार बीजेपी बोलती हैं, लोग भी ये सोच रहे हैं, क्यों चार्सो पार अगर सरकार बनाने के लिए 272 सिटे चार्सो पार क्यों कह रहे हैं। और कई बीजेपी की लीडर्स ने ऐसे स्टेट्मेंट भी दिये, जब हमारे पास चार्सो सिटे होंगी तो हम समयदान को बदल देंगे। मुझे लगता है वो एक मैसेज चला गया है, उसकी वज़े से बीजेपी की सिटे बढ़ने के बजाए कम हो रहे हैं। नरेंद्र मोधी जी ने पहली बार हिंदुस्तान के जवानों को मजदूर में बदल दिया है। मजदूर में बदल दिया है कहते हैं कि दो तरीके के शहीद होंगे। एक नॉर्मल जवान या अपसर और दूसरा गरीब घर का बेटा जिसको अगनिवीर नाम दिया है। तो मैं पहली बात आपको कहना चाहता हूँ, इंडिया की सरकार आएगी, अगनिवीर योजना को उठा कर हम कूडे दान में फेक देंगे। झीनियूस